नमस्कार दोस्तों, आर्ट विज्वल आर्ट में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगी एंटियर नेट विज्वल आर्ट जून 2019 के सॉल्ड कॉश्चन पेपर के बारे में यह इस स्रीज की तिसरी वीडियो है। इसमें हम 51 कॉश्चन से शुरू करेंगे। तो हमारा कॉश्चन है नृत्यो में शिव का प्रतिकात्मक प्रस्तोतिकरन है स्रीजन, विनाश, कास्मिक नृत्यो, शांती। सही विकलब चुनिए। आप्शन में है A, B और C, D, A, B, A, D, C, C, B, D तो इसका जो सही अंसर है वो है option number 1 यानिकी A, B, और C नृत्यो में शिव का प्रतिकात्मक प्रस्तोतिकरन स्रीजन, विनाश और कास्मिक नृत्यो है। नेक्स्ट कॉश्चन है सुची 1 को 2 से सुमेलित कीजिए। सुची 1 है और 2 है उसको आपने आपस में मिलाना है तो सुची 1 में है संथाल फैमिली ओफ रामगिंकर, गोल्डन हैड ओफ बुल, फ्रॉमवर, मेडूसा, एंड हरसन, क्रिसार, दा, लियोकून ग्रूप इसके सामने है इराकी संग्रालियो बगदाद, शांती निकेतन, वैटिकन और कॉर्फू संग्रालियो ग्रीस, सही विकलब चुने, तो इसमें भी आपको कई ऑप्शन दी गई है बट जो इसका सही एंसर है वो है ऑप्शन नमबर 1, यानि की संथाल फैमिली ओफ राम किंक जो की शांती निकेतन में है, गोल्डन हैड ओफ बुल फ्रॉम उर जो है वो आपकी इराकी संग्रालियो बगदाद में है, नमबर 3 पे है मेडूसा एंड हरसन, कृसार ये आपके कोर्फू संग्रालियो ग्रीस में है, फिर है दा लियो कून ग्रूप जो है वो आपकी अपरमशुद, बॉर जो साही एंसर नंबर 1 और यानि कि भी अब लौति भट धकर सबसे हैं, और भu मैं पालियो-जो बट भां, और सबसे है, फिर है कर्षन अहूज़ोब, प्र एक के आरश कोर्ण котором परिशन देजे, दालियो को पढ़ते हैं, मैं बटो किसे प्राइV, option में है drawing painting writing aging तो इसका सही answer है आपका calligraphy जो है वो writing से सम्दित है यानि कि option no.3 यह आपका सही हो जाता है next है भारत में seriography छापा-कार का कार्य करते है option में है मोती छरोटिया जोती भट रीनी धुमल या परमजीत सिंग सही विकलब चुनिये तो option में है A, C और D सही है A, B और C सही है B, C और D सही है A, D और B सही है तो जो उसका right answer है वो option number 4 यानि की A, D और B सही है यानि की सबसे पहले है आपके भारत में serigraphy छापाकार जो है वो है मोती, जरोटिया है परमजीत सिंग है और जोती भट है जो रिनी धुमल है वो नहीं है इसके अलावा जितने भी जो तीन कलाकार है वो सारे के सारे serigraphy में कार्या करते हैं तो अब next question की बात करते हैं निम्मल लिखित मैसे किसके जितरों के बारे में यह हम माना जाता है कि उस पर stone glass जितरकला का प्रभाव है अप्शन में है हेंडरी मातिस जूर्ज रुआ बलार्मिक या मोद्रियान तो इसका जो सही एसर है वो है option number two यानि की जॉर्ज रुआ next question है भारतियों स्थापत्यों की शैली उत्क्रेण गुफाएं निम्मल लिखित है भाजा गुफा अजन्ता गुफा संख्या सत्रहा लोमस रिशी गुफा केलाश मंदिर एलोरा सही काल करम चुनिये तो इसमें भी option दिए गिये है D, A, B, C, C, B, A, D A, C, B, D, C, A, B, D तो इसका जो सही एसर है वो है option number four यानि की C, A, B, D यानि की सबसे पहले है आपकी लोमस रिशी गुफा फिर है भाजा गुफा फिर है अजन्ता गुफा संख्या सत्रहा उसके बाद है आपका केलाश मंदिर जो की आपकी एलोरा में स्थित है तो इससे नमबर four आपका सही हो जाता है next question है नीमलिकित में से किसे तेल चितरकला के जनब के रूप में जाना जाता है ऑपशन में है हरबट वॉन आइक फिर उसके बाद है टिन टो रेटो फिर है जोन वान आइक फिर है रूबेन्स तो इसका जो सही अंसर है वो है ऑपशन नमबर three यानि कि तेल चितरकला के जनब में आपको उनकी चित्रकारी यानि की कलाकृतियों को बताया गया है जैसे सुची वन में है विल्लियम टर्नर, जॉन वामीर, लियोर नार्दो दाविंसी, गुस्ताब, कुर्बे तो इसके सामने है दा मेडोना ओफ दा रॉक्स, दा मिल्क मेड, एपल्स एंड पॉम ग्रेनेट्स और दा फाइटिंग टैमेरेर तो इसका जो इसमें भी काफी ऑप्शन दीएगे हैं आपको बट जो इसका सही एंसर है वो है ऑप्शन नमबर फॉर यानि कि जो विलियम टर्नर है उनकी जो पैंटिंग है वो है दा फाइटिंग टैमेरेर उसके बाद है जॉन वामीर इसकी है दा मिल्क मेड, फिर है लियो डार्ठी, इनकी है दा मेडोना ओफ दा रॉक्स उसके लास्ट में हैं गुस्ताव कुर्बे इनकी है एपल्स एंड पॉम्ग्रे नैट्स तो इस तरह से option number 4 हमारा सही हो जाता है next question है आपका मूल भारती वास्तु कला किस से संबंदित है option में है शिल्प शास्त, चितर सुतर, मानुशी शास्तर या वेध तो इसका जो सही एंसर है कि जो हमारी भारत की वास्तु कला है वो शिल्प शास्त से संबंदित है तो इस तरह से option number 1 हमारा यानि की शिल्प शास्त सही हो जाता है next question है मतुरा शैली की कुशान मूर्तिया नीमल लिखित पर केंद्रित है इस में option में है देश शैली बौध विशेवस्तु या थार्तवाद रचना या समुचस बौडी फॉर्म सही सिंगोजक चुनिये option में है A और D सही है A और C सही है C और D सही है C और B सही है तो इसका जो सही एंसर है वो है option number 1 यानि की A और D सही है यानि की मत्रा शैली की कुशान मूर्तियां जो थी वो देश शैली और समच्वस बौडी फॉर्म पर केंद्रित थी next question पर आगे बढ़ते हैं लिवनार्दो दा विंसी ने चितरकला की अपनी तकनीकी में option में रेखाओं को तिक्षन किया आकरितियों को दुन्दला किया तो जो लिवनार्दो विंसी थे उन्होंने अपनी चितरकला में option number 4 यानि की रेखाओं को दुन्दला किया था नेक्स्ट कॉशन है अल्बत ड्यूरर किस देश के थे आप्शन में हैं इंगलेंड, चेन, जर्मन या रूस तो उसका जो सही अंसर है वो है आप्शन नमबर 3 यानि की वो थे जर्मन की नेक्स्ट कॉशन है डोगरा विधी समंदित है आप्शन में है टेराकोटा, वोड कार्विंग, ब्रॉज कास्टिंग या ड्रॉइंग तो जो डोगरा विधी जो है वो आपके आप्शन नमबर 3 यानि की ब्रॉज कास्टिंग से समंदित है नेक्स्ट कॉशन है अमेरिका वीडियो शियरिंग वेबसाइट यूटूब जो नमबर 2006 से गूगल की सायता के रूप में कार्या काम कर रही है काम मुख्यालय है आप्शन में है यूटूब जो की गूगल की साता कर रहा है 2006 से उसका मुख्यालय जो है वो सैन ब्रूनो कैलिफॉर्निया यूएसे में है तो नमबर 4 हमारा सही हो जाता है नेक्स्ट कॉशन है निमलिखित का सही करम चुनिए उप्शन में है मैंडरिजम, गोथी कला, बाइजन्टाइन कला, ब्रोक कला सही करम में है B, A, C, D, A, C, D, B, C, B, A, D, D, B, A, C तो उसका जो सही एंसर है वो है उप्शन नमबर 3 यानि कि C, B, A, D यानि कि सबसे पहले जो है आपकी आती है बाइजन्टाइन कला, उसके बाद गोथी कला, फिर है मैग, रिजम कला, फिर उसके बाद है आपकी बुरोक कला और इस तरह से नमबर 3 आपका सही हो जाता है तो नेक्स्ट कॉशन है होकुसाई निपुण थे, आप्शन में है इंग्रेविंग प्रिंट्स में, इंटेगलियो प्रिंट्स में, या वोडगट प्रिंट्स में, या ड्राइपॉइंट्स में, प्रिंट्स से तो इसका जो सही अंसर है वो है नमबर थ्री यानि कि वुड़ कट प्रिंट्स में जो थे वो हकुसाई निपुण थे तो नेक्स्ट कॉशन पे है खर्बुजिया गुंबद का उधारन है उप्शन में है जामा मस्चित आगरा, मोती मस्चित आगरा, ताजमहल या गोल गुंबद तो जो सही अंसर है वो है उप्शन नमबर वन यानि कि जामा मस्चित जो की आगरा में स्थित है वो हो खर्बुजिया गुंबद का उधारन माना जाता है नाइस्ट कॉशन है चितरकला की कानो शैली सम्मंदित है ओप्शन में है चीन से, जापान से, इरान से या भारत से तो जो चितरकला में जो कानो शैली है वो हो जापान से सम्मंदित है यानि की ओप्शन नमबर टू राइट है next question है सही कालकरम चुनिए option में है गरीक कला, कांशिय कला, बायजन्टाइन रिया अभिवेक्टिवाद या अभिवेक्तिवाद तो जो सही answer है option number three यानि की पहले है कांशिय यूग है उसके बाद आप यहाती है ग्रीक कला उसके बाद आता है बाइजन्टाइन कला फिर अभिवक्ति वाद इसा से option number 3 हमारा right answer हो जाता है next है O और P जैसे letter form के अंदर स्तित white space को कहा जाता है option में है ascender, counter, descender या bowl इसका जो सही answer है वो है counter या option number 2 right है next question है लगुचितर में हाशिय का प्रयोग किया जाता था option में है राजिस्थानी लगुचितर में, पहाडी लगुचितर में, गोल कुंडा लगुचितर में या मुगल लगुचितर में तो इसका जो सही एंसर है वो है option no.4 यानि कि मुघल लगुचितर में सबसे ज्यादा जो है वो हाशिया जिसको हम जो है बॉर्डर भी बोलते हैं का प्रयोग किया जाता है तो next question है आपका सुची 1 को सुची 2 से सुमेलित कीजिए सुची 1 में है आपके M.F. हुसेन, अबरिंदर नार्टेगोर, गगरिंदर नार्टेगोर या सुबोध गुपता इसके सामने है क्यूबिस्टक टकनीक वाश टकनीक कसे चुछ आठ टकनीक लोक कला टकनीक तो सही उतर का चैन कीजिए इसमें भी काफी option आपको दी गई है बट जो इसका सही एंसर है वो लोक कला टकनीक के लिए जाने जाते हैं और जुआ अबिदर ना टेगोर है उनको वाश टकनीक के लिए जाना जाता है उसके बाद रहाद अगरिंदर नबर टु हमारा राइट हो जाता है next question है Michael Angelo की पिएटा की उंचाई है option में है 67 सही 1,2 cm 68 cm, 60 cm या 68 सही 1,2 cm तो इसका जो सही answer है यानि कि Michael Angelo की पिएटा जो एक मूर्ती शिल्प है उसकी उंचाई है वो आपकी option number 4 यानि की 68 सही 1,2 cm है अब next question पर आगे बढ़ते है सुची 1 को सुची 2 से सुमेलित कीजिए सुची 1 में है आपके पहला है horse दुन्षा का rapid the volume जोर्ज वांट ग्लू का water rack marshal दुन्षा का dawn इनो house लीक और बुज्य का इसके सामने जो है वो है पाशान, कांस्यो, कंक्रीट या ready made low या इसको हम बहते हैं well dent तो इसका जो सही option है वो है option number 4 यानि की horse जो horse पेंटिंग है वो जो है दुन्षा की है वो बनाई गई है आपके कांस्यो में उसके बाद आता है rapid the volume जोर्ज वांट glue का है यहाँ बना है पत्थर का यानि की पाशान का तो next है आपका water rank जो की marshall दुशा का है दुशा का है sorry वो आपका बना है ready made low का और जो last में है dawn इनो house ली कार्बुजयो का वो बना है आपका concrete का यानि की क्योंकि जो ली कार्बुजयो थे वो एक वास्तुकार थे उन्होंने जो है ताज मेहल का सौरी ताज मेहल नी चंडिगर के वास्तुकार भी जो है वो ले कार्बुजयो है तो इसला से अब number four आपका right हो जाता है तो next question पर आगे बढ़ते हैं विश्व का सबसे बड़ा museum of and decorative art and design option में है museum of fine arts बोस्टन Lubris museum पैरिस फ्रांस में तो इसका जो सही एंसर है कि विश्व का सबसे बड़ा museum of and decorative art art and design वो कहा है ये पूछा गया है तो वो है आपके option number one यानि कि the Victoria and Albert museum लंदन में है तो इस तरह से option number one हमारा सही हो जाता है next question है ascetic अमल का प्रयोग किया जाता है option है आपके gum binding में speak binding में चूना पत्थर की सफाई के लिए या अनोखे print के लिए तो जो सही एंसर है इसका वो है option number three यानि कि ascetic अमल का प्रयोग जो है वो चूना पत्थर की सफाई के लिए किया जाता है तो इस तरह से option number three हमारा right हो जाता है next question है कला में महत्तवता है option में कलाकरितिके अंदर तत्व की कलाकरितिके बाहरी तत्व की कला तककिनीकी और सिधान्त की प्रकृतिक वस्तमों की विवस्था की तो इसका जो सही एंसर है कि कला में महत्ता होती है कला कृती के अंदर तत्वों की तो इस तरह से option number one हमारा सही है next question है वान गौन की कृती night shining white है यह option में है तांग राजवंश्की है सुई राजवंश्की है हन राजवंश्की है या शान राजवंश्की है तो इसका जो सही एंसर है वो है आपका पहला याने की तांग राजवंश्की है next question है आपका हम जब pigment या paint का प्रयोग कर रंग मिलाते हैं तो इसकी पददी होती है option में है subtractive color method काला से शुरू होता है और श्वेच से स्माप्थ होता है काला से श्वेच से शुरू होता है और काला से स्माप्थ होता है CMY के color पददी पर अधारित है option में है इस पर AC और D AB और C BC और D CD और B तो इसको जो सही एंसर है वो option number one यानि की पहले है आपका subtractive color method है फिर श्वेच से शुरू होता है और जो है काले रंग पर खतम होता है और उसके बाद है आपका CMY के color पददी पर अधारित होता है